नमस्ते व्रिवान आप लोग का फिर सेख बर स्वाहत करता हूँ मेरे चैनल टेक शूबड़ों में आज का मारा टॉपिक है वन प्लस नाइन आर्टी आप लोग बहुत ही बेस अपरी से इस सेट के लिए वेट कर रहे थे और यूट्यूब में तो चारो तरग छाया हुआ तो वन प्लस नाइन आर्टी वन प्लस नाइन आर्टी तो वन प्लस ने आप लोग के सुन ली वन प्लस ने इस सेट का लॉंच इबेंट इंडिया में कॉन्फरम कर दिया है 14 जानवरी 2022 को और इसके पोस्टर भी आप लोगों के अमाजन में देखने मिलेंगे तो आज हम इस पोन के प्राइस एंड स्पेसिफिकेशन के बारे में जाके लिए तो वीडियो को बिना कोई देडी करते हुए चलिए शुरू करते हुए तो पहले हम इसके डिस्प्ले के बारे में जाने के इस पोन में आप लोगों को 6.62 इंचेस का एक फुल एसटी एमोलेट डिस्प्ले आप लोगों को मिल जाता है इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट इसका पिक्सल डेंसिटी है 397 पीपी है आपको इस फोन में कॉल्रिंग गोरिला ग्रास का पोटेक्शन मिल जाता है लेकिन कौन सा कॉल्रिंग गोरिला ग्रास यूज किया है वो यहाँ पे बताए नहीं गया है और आप लोगों को इसके साथ साथ Always On Display भी मिल जाता है इस फोन में आपको In Display Fingerpin मिलता है तो फ्रेंट्स आब आता है इस फोन की कैमेरा पे इस फोन के बैक साई में आप लोगो ट्रिपल कैमेरा सेरा मिल जाता है जिसका Primary Camera है 50 Mbps इसका aperture ने F1.8 इसके बाद आप लोगों को एक Ultra Wide Angle Camera मिल जाता है जो कि है 16 Mbps इसका aperture ने F2.2 इसके साथ साथ आप लोगों को एक Macro Camera भी मिल जाता है जो कि है 2 Mbps इसका aperture ने F2.4 आपको Backside में Dual LED Flash भी मिल जाता है यह camera 4K 60fps तक वीडियो को shoot करता है आप आते हैं इस phone के front camera पे इस phone में आप लोगो को 16 Megapixel का selfie camera मिल जाता है इसका aperture f 2.4 यह camera 180p 30fps तक वीडियो को shoot करता है यह phone Android 11 के साथ आने बाला है और आपको इस phone में operating system मिले का color OS 12 तो आप आते हैं इस phone के performance पे इस phone में आप लोग Qualcomm का Snapdragon 888 5G processor मिल जाता है जो कि एक 5nm वेस octa core processor है इसका एक call 2.84 giga पे clock किया गया है कायो 680 के साथ और 3 phone आप लोगो को मिल जाएंगे 2.42 giga पे clock किया हुआ कायो 680 के साथ और 4 phone आप लोगो मिल जाते है 1.80 giga पे clock किया हुआ कायो 680 के साथ इस phone में आप लोगो GPU मिलता है Adreno 660 आप लोग इस phone में तगरी येमिंग कर सकते हैं क्योंकि इस phone में आप लोगो एक beast processor मिल जाता है तो अब बढ़ते हैं अगले topic पे इस phone में आप लोगो stereo speakers मिल जाता है 3.5 येमिंग जैक इस phone में नहीं मिलेगा आप आते हैं इस phone के battery 4500 एमिज की बड़ी सी battery आप लोगो मिल जाती है ये phone 65 watt तक fast charging को सबूर करता है ये phone 29 minutes में 100% charge हो जाता है इस phone में आप लोगो को USB type C 2.0 मिल जाता है तो friends आप लोगो को 3 вариант में मिल जाएगा 8GB RAM 128GB storage के सार் दूसरा brand आप लोगो को मिल जाएगा 8GB RAM 256GB storage के सार् तीसरा brand आप लोगो मिल जाएगा 12GB RAM 256GB storage के सार् इस phone में storage type है UFS 3.1 इस phone में आप लोगो RAM type मिलता है LPDDR5 इस फोन में आप expandable memory नहीं लगा सकते हैं यह फोन 5G supported है guys हमको एक फोन में जो जो चाहिए इस फोन में हमको सब कुछ मिल जाता है एक अच्छा display मिल जाता है वो भी 120Hz refresh rate के साथ और इस फोन में एक अच्छी processor मिल जाती है हमको जिसके साथ हम आराम से gaming कर सकते है इस फोन में हमको एक decent सा camera signal मिल जाता है तो pictures भी अच्छी ही आएंगी और इस फोन में हमको 4500 image की अच्छी बैटरी मिल जाती है तो battery backup भी हमको अच्छी मिल जाए और इस फोन में RAM and storage की भी कोई भी कमी नहीं है और इस फोन में हम लोगों को stereo speakers मिल जाता है तो फ्रेंड्स आब आते हैं इस फोन का price पे इस फोन का जो बेस मिल एंडे 8GB RAM 128GB storage वाला उसका price होने वाला है around 40,000 तो फ्रेंड्स आजका वीडियो यहीं तक था आप लोगो को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजे अपने दोस्तों के साथ शेर कर दीजे और हाँ मेरे चैनल में नहीं आया है तो जरू सस्क्राब कीजिए क्योंकि मैं इस तरह के और भी नए वीडियो लाता रहूँ तो फ्रेंड्स हमें आप लोगे साथ मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ताइब